हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं विंडोज 8.1 के अंदर आप ओरिजिनल लाइसेंस की को किस तरह से देख सकते हैं या निकाल सकते हैं आपको बिना कोई सॉफ्ट्वेर डाउनलोड किये ठीक है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और याद रखें बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ठीक है ताकि जो भी नोटिफिकेशन हो आपको मिलता रहे सबसे पहले हमें क्या करना है इस पीसी पर राइट क्लिक करके प्रापरटीज करना है यहाँ पर आपको विंडोज 8.1 सिंगल लेंगोज दिखेगा और नीचे विंडोज इस एक्टिवेटेड डिखेगा 64-bit operating system है आपका ठीक है हमारा विंडोज लाइसेंस है एक्टिवेटेड है इसको हमें close कर देना है close करने के बाद start बटन पर क्लिक करना है और वहाँ पर right hand side में जो search का option है वहाँ पर आपको type करना है windows power cell क्या type करना है windows power cell उसको hit करना है enter करना है यहाँ पर आपको एक command type करना है जो कि बहुत ही carefully आप command type करिएगा नहीं तो गलत होगा तो फिर find नहीं करने देगा मैं command लिख के description box में डाल दूँगा वहाँ जाए आप copy paste कर सकते हो simple है बहुत easy है WMIC space path space software licensing लिखना है जहाँ जहाँ पर space है वहाँ पर आपको space रखना है जहाँ पर capital letter रहेगा वहाँ पर capital letter रखना है जहाँ पर small है वहाँ पर आपको small रखना है ध्यान रखिए गाई इस चीज़ को WMIC space path path space software software licensing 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 services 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 service space get space capital O capital A number 3 X ठीक है original का O capital रहेगा और product की product का P capital रहेगा के का K capital रहेगा की का K capital रहेगा इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है और देते हैं Microsoft वाले या laptop company वाले वो अल्रेड़ी बायस के उपर डाल देते हैं ठीक है तो यह हमारा plus point अगर हमारा laptop करा होगा होगा तो हमारा original की चले जाएगा लेकिन अगर हमने की कॉपी कर लखका है पहले से inventory बना कर तो हमारा missing नहीं होगा ठीक है thank you